Hare Krishna friends and welcome to my YouTube channel Vpn Creative Mind. तो आज के हम इस वीडियो में सीखेंगे कि necklace के साथ, ये देखिए एक necklace है, इस necklace के साथ जो है हम hairstyle कैसे बना सकते हैं। तो ये देखिए एंटीक में ज्वेलरी है, ये मेरी कुछ इस तरीके की ज्वेलरी है और आज हम जो है इसी necklace के साथ जो है अपना hairstyle बनाएंगे। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, हम इसमें दो चीज़ यूज़ करेंगे। एक हम necklace यूज़ करेंगे ये वाला, और दूसरा हम जो है ये हम ऐसे इस तरीके का एक लॉन्ग earrings है उसको यूज़ करेंगे। तो चलिए आइए देखते हैं कि हम किस तरीके से इन दोनों को इस्तेमाल यूज़ करके हम जो है hairstyle को बना सकते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इस तरीके से अपने बालों को सेट कर लेना है, एकदम परफेक्ट तरीके से जो है बालों को सेट करना है। ये हो गया। ये करने के बाद आपको ये इस तरह से यहाँ पे रखना है और दोनों तरफ से इक्वल डिस्टेंस पे हमें ये रखना है। ये देखिए इस तरीके से। ये करने के बाद अब क्या करना है, आपको पिन लगा के यहाँ पे पिन लगानी है जहाँ पे आपका necklace ख़त्म हो रहा है। इसके नीचे एक नॉट है, ये देखिए एक गांठ बनी हुई है। इस गांठ के नीचे जो है आपको एक यहाँ पे जो बॉबी पिन आती है उससे हमें इसको अटैच कर देना है ताकि ये अपनी जगह से हिले ना। तो ये देखिए इस तरीके की बॉबी पिन्स है, इनसे हम इन, इनको जो है यहाँ पे जो है इस तरह से अटैच कर देंगे। तो ये देखिए मैंने दोनों साइड पे पिन जो इस तरफ और इस तरफ दोनों तरफ पिन लगा दी है। अगर आपको लग रहा है कि नहीं ये आपका ज़्यादा मूव हो रहा है अभी भी, तो आप क्या कर सकते हो, यहाँ सेंटर में भी जो है एक एक पिन लगा सकते हो। छोटी साइज़ की जो पिन आती है वो आप यहाँ पे लगा सकते हो, या फिर नीचे जो आ, कुछ अगर ये आपके नीचे, जैसे मेरे में ये देखिए कॉइन्स टाइप से बना हुआ है, जैसे कि गोल गोल से, तो मैं चाहूँ तो छोटे छोटे यहाँ पे जो है डबल साइडेड वाली जो टेप आती है उनके छोटे छोटे पीस काट के भी अगर मैं यहाँ पे चिपका दूंगी तो ये अपनी जगह से हिलेगा नहीं। तो दो ऑप्शन है, या तो आप टेप से इसको सिक्योर कर लें या फिर आप जो है पिन लगा कर इसको कर सकते हैं। तो मैंने जो इस तरीके से किया है पिन लगा के उसी से ही ये टाइट हो गया है, तो और कुछ मुझे इसमें लगाने की ज़रूरत नहीं है। अब आपको क्या करना है, इतना होने के बाद ये करने के बाद ये देखिए मैंने इस तरह से यहाँ पे ये जो बाल छोड़े हुए थे इसको आपको पकड़ना है। ये पकड़ने के बाद आप इसको कॉम कर लें अच्छे से।
और इस तरह से इनको जो है यहाँ पे लाना है, इस तरह से करना है। थोड़ा सा हम इस तरह से ट्विस्ट कर देंगे इनको। ये देखिए, ट्विस्ट करने के बाद अब आपको क्या करना है, नीचे से एक लेयर लेनी है यहाँ से, और जो ये आपने ट्विस्ट किया था इसको इसके अंदर छोड़ देना है यहाँ पे इस तरह से। और अब हम जो है ये हो गया इस तरह से, हमें इसको ऐसे ट्विस्ट करना है और ये जो पिन है इसको हम अच्छे से सेट कर देंगे कि ताकि ये दिखे ना, हमें इस तरह से लगा के रखेंगे। और इसके बाद आपको क्या करना है, इस तरह की एक पिन लेके इसको इस तरह से यहाँ पे ये कर दिया। लेकिन ये पिन हमने टेम्परेरी लगाई है, अभी मैं इस पिन को जो है खोल दूंगी, फ़िलहाल के लिए लगाया है ताकि ये यहाँ पे रुक जाए। अब इसी तरीके से हमें क्या करना है, अपना दूसरी तरफ करना है। ये देखिए, इस तरफ हम जो है बनाएंगे अब इसी तरीके से। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, इस तरह से अपने बालों को अच्छे से कंघी करना है। ये देखिए, इस तरह से ये आ गया। ये करने के बाद आपको इस तरह से इसको पकड़ के रखना है और फिर नीचे से एक और लेयर लेनी है। इस तरह से एक लेयर लेनी है, ऊपर वालों को हम छोड़ देंगे। जो, जो हमने पहले से ये जो इधर वाली लेयर उठाई थी इसके बालों को छोड़ देंगे और अब हम जो है दूसरी लेयर जो है हमारी उसको उठा लेंगे। और इनको भी ध्यान से कि जो हमारा necklace है उसके थ्रेड आए हुए हैं इसलिए थोड़ा ध्यान से करेंगे। ये देखिए, इस तरह से ये आ गया। अब हम इसको सीधा करेंगे। सीधा करने के बाद हम हमारी जो ये पिन है इसको हम हटाएंगे और अब इन दोनों को हम एक साथ इस तरह से करेंगे। ये हो गया है। अब हम इनको दोनों को रोल करेंगे इस तरह से। ये देखिए, इस तरह से आपको इनको घुमा घुमा के रोल कर लेना है। तो ये इस तरीके से आपको रोल करना है। एंड तक हम जो है इसी तरीके से रोल कर लेंगे। ये देखिए, ये हमारा रोल हो चुका है। अब अब रोल करने के बाद क्या करना है आपको, यहाँ पे इस तरीके से एक फ्लावर जैसा इस तरीके से इस तरीके से आपको जूड़ा बनाना है यहाँ पे। और फिर हम यहाँ पे इस तरह से हमारी पिन लेके इनको यहाँ पे फिक्स कर देंगे। ये देखिए, ये इस तरीके का जूड़ा बनेगा। ये कुछ देखिए कितना सुंदर जूड़ा बना है ये। तो ये देखिए टॉप से हमारा जो है ये इस तरह से आ गया necklace, और इस साइड से बैक से हमारा ये जूड़ा बन गया है। तो ये जूड़ा देखिए कितना सुंदर जूड़ा बना हुआ है। अब आपको इसमें क्या करना है, आपको ये इस तरीके का किसी भी तरीके का जो earrings हो आप ले सकते हो। और इसको मैं क्या करूँगी, यहाँ पे इसको इस तरह से लगा दूँगी। ये देखिए, ये करने के बाद मैं क्या करूँगी, एक पिन लूँगी और पिन से इसको इस तरह से ऊपर की तरफ उठा के, जिससे कि उसका जो हुक है वो हमें दिखे ना और ये बालों के अंदर ही एडजस्ट हो जाए। तो ये देखिए हमारा सुंदर सा जूड़ा भी बनके तैयार हो चुका है। तो ये देखिए हमारा Hairstyle बन चुका है। तो एक बार मैं आपको पूरा अच्छे से दिखा देती हूँ। तो ये देखिए टॉप से हमारा ऐसे दिख रहा है, साइड से ये इस तरह की, ये देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ जो है लेयर्स आई हुई हैं। साइड से ये इस तरह से जाएगा और बैक से ये देखिए इस तरह से जूड़ा बन जाएगा। पिन थोड़ा आपको अच्छे से लगाना है क्योंकि ये आर्टिफिशियल है और बहुत ज़्यादा सिल्की है बाल, तो इसलिए थोड़ा हो रहा है जब आप ओरिजिनल बालों में बनाओगे, क्योंकि उसमें हम बैक कॉम वगैरह नहीं कर पाते, लेकिन ओरिजिनल बाल जो होते हैं उसमें हम बैक कॉमिंग वगैरह करके और अच्छे से सेट कर सकते हैं। और ये हल्के भी हैं बाल, तो जब आप अच्छे से बनाओगे अपने ओरिजिनल बालों में तो ये बहुत ही बढ़िया तरीके से बनेगा। और ये देखिए जूड़ा हमारा ये बन गया और इसमें एक ये हमने इस तरह से लगाया है। तो अभी मैं आपको फ्रंट से भी दिखा देती हूँ कि फ्रंट से ये कैसे दिखेगा। फ्रंट से देखिए ये कुछ इस तरह से दिख रहा है। तो इसी तरीके से आप सुंदर सा Hairstyle बना सकते हैं। अगर आपको हमारा ये Hairstyle पसंद आया हो तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you. Hare Krishna.